नमस्कार दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे RPSC 2nd Grade की latest news है जो कि RPSC 2nd Grade की exam data वो जारी कर दीगी है और official notification भी आप देख सकते हैं आपके सामने ये official notification है जो आपको दिखाई दे रहा होगा कि 13.10.2018 को जारी किया गए तो आज इसके बारे में हम बात करने वाले हैं कि क्या है official notification में उसकी पूरी सूचना तो आप वीडियो को शुरू से लेकर अंतक पुरा देखे वीडियो सुरू करें उससे पहले आपसे request है कि अगर आप चैनल पे पहली बार हो तो प्ली चैनल को subscribe करें और उसी के सामने जो गंटी का बटन है उसे जरूर फिरसकरें ताकि आगे आने वाली नई वीडियो की notification आपको समय प्रमिल्स की चलो अब देखते हैं OPCL notification की क्या है OPCL notification तो आप देख सकते हैं OPCL notification जिसकी दिनाक आप देख सकते हैं 13 October 2018 को जारी किया गया है जिसमें पूरी जानकरी है जो की कारियाले collector जो की जैपुर द्वारा जारी किया गया है जिसमें आप देख सकते हैं उपनियसक सकूल सिक्षा विभाग जैपुर द्वारा जिसका विश्य आप देख सकते हैं कि दिनाक 28 October 2018 से 2 November 2018 तक आयजित परतियोगी प्रिक्षाई है तू सिक्षा विभाग के समस्त कार्मिकों को मुख्याले पर उपस्तित करने बाबद तो आप इसका मतबल समझ गए होंगे कि 28 2018 से 2 November 2018 तक आयजित परती होगी जो प्रिक्षाई है आप सभी को पता है कि 28 October से 2 November तक एक ही प्रिक्षा आयजित है जो कि RPSC Second Grade की सिक्षक बरती है वही आयजित की जारी है तो उसी के बारे में यह पूरी जानकरी है आगे भी अगर आ पूरी जानकरी इसके बारे में मिल जाएगी आप समझ जाओगे आप यहाँ पर देख सकते हैं मोदे उप्युक्त विश्या अंतरकत लेख है कि राजस्तान लोग से वायोग RPSC अजमेर द्वारा दिनाक 28 2018 से 2 November 2018 तक वरिष्ट अध्यापक मादेमिक शिक्षा परती होगी प्रिक्षा 2018 का अर्जन किया जाएगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं साब साब लिखा गया है कि उप्युक्त विश्या अंतरकत लेख है कि राजस्तान लोग से वायोग जमेर द्वारा जो 28 अक्टूबर 2018 से 2 November 2018 तक जो वरिष्ट अध्यापक मादेमिक शिक्षा परती उनकी डुटी लगेगी उसी के बाद दिनाग 28 अक्टूबर 2018 से 11 November 2018 जो कि दिनाग 28 अक्टूबर से 11 November 2018 के विद्यालियों में दिपावले का मद्देवती आवकास होने के करण जयवपुर जिले में शिक्षा विभाग के पदस्त अपना हधिकारियों एंउ शिक्षकों को दिनाग 26 अक्टूबर 2018 से 2 November 2018 तक मुख्याले पर उपस्तिती रहने के आदे से परसारित करे तता यह है आदेस आदेसीत करे कि उत्तक प्रीक्षा में न्यूक्त किये जानने पर बिना किसी पत्तर विभार के प्रीक्षा डूटी पर उपस्तित हों तो उपस्तित होने के ल गया है जो कि जिला के लेक्टर द्वारा जिस पर साइना आप देख सकते हैं उसकी पूरी जान करी है तो इसका मतबल साफ हो गया है कि 28 अक्टूबर से 2 November तक ही जो प्रीक्षा है वो चलेगी RPSC 2nd Grade की तो जो विद्यारती बरम में थे कि एक्जाम डेट आगे बढ़ेगी एक्जाम डेट के रहेगी तो उनके लिए कलियर हो गया है कि एक्जाम डेटाब 28 अक्टूबर ही रहेगी और 2 November तक प्रीक्षा है चलेगी तो अपने तयारी करते रहें आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई आप बैस्टो पलक आपका पेपर बहुत बढ़िया जाए धन् वाद दोस्तो जे हिंद जे बारत